Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम करने वाले हैं पाठ बारह महादानी कर्ण के प्रश्न उत्तर और व्याकरण। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे मौखिक प्रश्नों से, जिसमें पहला प्रश्न है, कर्ण किस नाम से प्रसिद्ध थे? उत्तर, कर्ण दानवीर कर्ण के नाम से प्रसिद्ध थे। दूसरा प्रश्न है, कर्ण युद्ध भूमि में किस अवस्था में पड़े थे? उत्तर, कर्ण युद्ध भूमि में घायल अवस्था में पड़े थे। तीसरा प्रश्न, इंद्र ने पत्थर उठाकर देने से क्यों मना कर दिया? उत्तर, इंद्र ने पत्थर उठाकर देने से इसलिए मना कर दिया क्योंकि वह पत्थर मिट्टी और रक्त से सना हुआ था। चौथा प्रश्न है, इंद्र ने कर्ण को क्या आशीर्वाद दिया? उत्तर, इंद्र ने कर्ण को आशीर्वाद दिया कि जब तक यह सृष्टि रहेगी लोग तुम्हें दानवीर कर्ण के रूप में स्मरण रखेंगे, देवता भी तुम्हारी स्तुति करेंगे। अगला प्रश्न है, क्या कर्ण वास्तव में दानवीर थे? उत्तर, हाँ, कर्ण वास्तव में भी दानवीर थे। तो अब हम करेंगे लिखित प्रश्न, जिसमें पहला प्रश्न है, कर्ण ने छद्म भेषधारियों को भिक्षा में क्या दिया? उत्तर, कर्ण ने छद्म भेषधारियों को भिक्षा में अपने मुंह में लगा सोने का दांत तोड़ कर दिया। दूसरा प्रश्न है, इंद्र और वरुण ने भिक्षा को अस्वीकार करने के बहाने क्यों बनाए? उत्तर, इंद्र और वरुण ने भिक्षा को अस्वीकार करने के बहाने बनाए क्योंकि वास्तव में कर्ण से भिक्षा लेना उनका उद्देश्य नहीं था। इंद्र को इस बात से ईर्ष्या, ईर्ष्या मतलब जलन होती थी कि सारे लोग और देवता कर्ण को महादानी कर्ण कहते हैं। इंद्र और वरुण चाहते थे कि कर्ण भिक्षा ना दे पाए और वह सबको बता सके कि कर्ण दानवीर है ही नहीं। अगला प्रश्न है, कर्ण ने सूर्य से क्या प्रार्थना की और क्यों? उत्तर, कर्ण सूर्य के पुत्र हैं। संध्या हो जाने के बाद वरुण देव ने भिक्षा स्वीकार करने से इनकार किया तो कर्ण ने सूर्य से प्रार्थना की कि वह अभी अस्त ना हो, जिससे वह निर्धन व्यक्ति भिक्षा ले सके। अगला प्रश्न है, सही कथन पर सही और गलत कथन पर गलत का चिन्ह लगाओ, जिसमें पहला है, इंद्र और वरुण भिखारी बनकर कर्ण के पास पहुंचे। तो जैसा हमने पाठ में पढ़ा था, इंद्र और वरुण कर्ण के पास भिखारी बनकर ही गए थे, तो यह हमारा सही है।
दूसरा है, महाभारत का युद्ध दिल्ली के मैदान में हुआ, ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा है, कर्ण भिक्षा ना दे सके क्योंकि उस समय उनके पास कुछ नहीं था। ये गलत है, जैसा कि हमने पाठ में पढ़ा है, कर्ण ने वरुण और इंद्र को अपना सोने का दांत तोड़कर दिया था तो यह हमारा गलत होगा। अगला है, कर्ण ने छद्म भेषधारी इंद्र और वरुण को अपने कुंडल दिए। ये भी गलत है, क्योंकि कर्ण ने वरुण और इंद्र को अपना सोने का दांत दिया था। अगला, अंत में कर्ण परीक्षा में सफल हुए, यह बिल्कुल सही है। दूसरा प्रश्न है, सही उत्तर चुनकर सही का निशान लगाओ, जिसमें पहला है, इंद्र कर्ण की परीक्षा क्यों लेना चाहते थे? पहला, सूर्य का घमंड तोड़ने के लिए, सुख और आनंद के लिए, कर्ण को नीचा दिखाने के लिए या फिर सूर्य से बदला लेने के लिए। तो इसका सही है कर्ण को नीचा दिखाने के लिए, क्योंकि इंद्र को ईर्ष्या होती थी कि सारे कर्ण को महादानी कर्ण बोलते हैं। अगला है, कर्ण की परीक्षा लेने इंद्र अपने साथ किसे ले गए? सूर्य देव को, वरुण देव को, बृहस्पति देव को, ब्रह्मदेव को। तो इसका सही है वरुण देव को। अगला है, कर्ण किसके पुत्र थे? सूर्य के, पांडु के, कुरु के या ब्रह्मा के? तो इसका सही जवाब है सूर्य के। कर्ण का दांत किस धातु का बना था? तांबे का, चांदी का, पीतल का, सोने का। तो इसका सही जवाब है सोने का। आगे है मूल्यपरक प्रश्न, जिसमें पहला प्रश्न है, अगर आपको दान करने को कहा जाए तो आप क्या-क्या दान करेंगे? उत्तर, अगर मुझे दान करने को कहा जाए तो मैं गरीबों को, गरीबों और दीन दुखियों को खाने की चीज़ें और वस्त्र दान करूँगी, ताकि उन वस्तुओं से ज़रूरतमंदों की ज़रूरत पूरी हो जाए। आगे है व्याकरण या फिर भाषा ज्ञान, जिसमें पहला प्रश्न है, पढ़ो, समझो और शब्द लिखो, जिसमें पहला है क, क को हलंत और श, तो इनको मिला के क्या बनता है? श। तो इससे हम दो शब्द बनाने हैं हमने, तो हम पहला आपकी बुक में भी बना हुआ है, तो इसका पहला बन सकता है भिक्षा और दूसरा परीक्षा।
अगला है त त को हलंत और र। तो इससे दो शब्द बनाएँगे तो वो मिलके क्या बनेंगे? त्र। त्र से शब्द बनेंगे हमारा। पहला होगा मित्र और दूसरा क्या बना सकते हैं बच्चों? दूसरा हम नेत्र भी बना सकते हैं। अगला है ज ज को हलंत अण। तो ये क्या बन जाएगा? ज्ञ। तो इससे दो शब्द बनेंगे। पहला होगा हमारा ज्ञान और दूसरा संज्ञा। अगला है श श को हलंत और र। तो ये क्या बनता है? श्र। तो इससे दो शब्द बनाएँगे। पहला बनेगा हमारा श्री और दूसरा श्रेय। अगला है स स को हलंत प्लस थ तो वो बनेगा स्थ। स्थ से हमारा क्या बन सकता है बच्चों? स से पहला बनेगा स्थिर और दूसरा बनेगा स्थान। अगला है स स को हलंत और त तो ये क्या बनेगा? स्त। तो स्त से बन सकता है पहला शब्द नमस्ते और दूसरा शब्द बन सकता है स्तुति। अगला है द द को हलंत प्लस ध तो ये क्या बन गया? ध। तो इससे क्या बनेगा? पहला बनेगा प्रसिद्ध और दूसरा दूसरा सिद्ध। अगला है क क को हलंत प्लस त, ये क्या बनेगा? त। तो इससे बन सकता है पहला शब्द रक्त और दूसरा शब्द मुक्त। आगे हैं, इन शब्दों में से पर्यायवाची शब्द चुनकर उचित स्थान पर लिखो। तो पहला आपकी किताब में दिया गया है, जैसे सोना है, सोने को हम और क्या बोल सकते हैं? सोने को हम बोल सकते हैं स्वर्ण और कंचन। वैसे लड़ाई लड़ाई को हम क्या बोल सकते हैं? लड़ाई को हम बोल सकते हैं युद्ध और लड़ाई को हम बोल सकते हैं समर। अगला है आंख आंख को हम बोल सकते हैं नेत्र और बोल सकते हैं हम चश्मे। अगला है कहानी कहानी का मतलब होता है गाथा या फिर कथा। अगला है झंडा झंडा मतलब हमारा ध्वज, झंडे को हम ध्वज बोल सकते हैं और पताका। अगला है खून खून मतलब रक्त और और क्या बोल सकते हैं हम? लहू।
अगला प्रश्न है कि और की लगाकर वाक्य पूरे करो। पहला है, सभी कर्ण डैश प्रशंसा करते थे। सभी कर्ण की प्रशंसा करते थे। दूसरा है, इंद्र ने कहा डैश जाओ, शीघ्र ही वरुण को बुला लाओ। इंद्र ने कहा कि जाओ, शीघ्र ही वरुण को बुला लाओ। अगला है, कर्ण डैश दानप्रियता की कहानियाँ सब जगह प्रसिद्ध हैं। कर्ण की दानप्रियता की कहानियाँ सब जगह प्रसिद्ध हैं। अगला है, सबने कर्ण की प्रशंसा की। ठीक है, आगे है, नीचे लिखे शब्दों में शाली और ता प्रत्यय लगाकर नए शब्द लिखो। जैसे भाग्य, भाग्य में हम प्लस करेंगे शाली तो वो क्या बन जाएगा हमारा भाग्यशाली। अगला है शक्ति प्लस शाली तो वो बन जाएगा शक्तिशाली। अगला है सुंदर प्लस ता, वो बनेगा सुंदरता। आगे वीर प्लस ता, वो बनेगा वीरता। आगे है वैभव, वैभव के साथ हम जोड़ेंगे शाली तो वो बन जाएगा हमारा वैभवशाली। फिर है सौभाग्य, सौभाग्य प्लस शाली तो वो बन जाएगा सौभाग्यशाली। आगे है धीर प्लस ता, वो बनेगा धीरता। अगला है हीन, हीन प्लस ता, हीनता। आगे है वाक्यों में उचित विराम चिन्ह लगाओ, जिसमें पहला है कहिए देवराज आज मुझे क्यों बुलवाया। तो कहिए देवराज के बाद लगेगा हमारा विस्मयादि बोधक चिन्ह, जिसको हम इंग्लिश में एक्सक्लेमेटरी मार्क भी बोलते हैं। ठीक है, विस्मयादि बोधक चिन्ह, आज मुझे क्यों बुलवाया, तो ये एक प्रश्न पूछ रहे हैं तो इसमें लगेगा प्रश्नवाचक चिन्ह। ठीक है, अगला है हाँ हाँ क्यों नहीं, यह अच्छा अवसर है। हाँ हाँ, हाँ हाँ के बाद लगेगा कॉमा, जिसको हिंदी में अल्प विराम चिन्ह बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद क्यों नहीं, क्यों नहीं के बाद विस्मयादि बोधक चिन्ह, यह अच्छा अवसर है। अब ये कोई प्रश्न तो पूछ नहीं रहे हैं, ये तो सिर्फ सिंपल सेंटेंस जिसको हम बोलते हैं वो है, तो यह अच्छा अवसर है के बाद लगेगा पूर्ण विराम। अगला है कौन, अरे, आप कौन? मेरा प्रणाम स्वीकार करें। कौन के बाद? अल्प विराम अरे अरे के बाद विस्मयादिबोधक चिन्ह। आप कौन? आप कौन के बाद प्रश्नवाचक। मेरा प्रणाम स्वीकार करें। तो इसके बाद पूर्ण विराम। ठीक है? उसके बाद है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कहा था, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा। तो इसमें नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। कहा था के बाद अल्प विराम तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा। तो ये उन्होंने बोला था तो इंग्लिश में हम इनको बोलते हैं कोटेशन मार्क्स और हिंदी में इनको बोला जाता है उद्धरण चिन्ह। वो लगेंगे यहाँ पे और इसके बाद लगेगा पूर्ण विराम। तो यहाँ पे हमारे दानी महा, महादानी कर्ण के प्रश्न उत्तर समाप्त होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। Thank you.